आज हमने कुछ बड़े बुलियन के एक्सपर्ट से बात
सेंट्रल बैंक फेड ने ये साफ संकेत दिए हैं कि आगे दो बार दरें साप्ताहिक बेरोजगारी दावे दो साल के निचले स्तर पर हैं।
अमेरिका में साप्ताहिक।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Golden India की इस फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, आज जो है सोने और चांदी दोनों के भाव में बढ़ोतरी देखने को मिली। आखिर क्यों बढ़ रहा है सोने का रेट, इसके पीछे की वजह आपको बताएंगे। अभी भू राजनीतिक तनाव एकाएक से बिना किसी ने सोचा भी नहीं था कि ऐसा कोई भू राजनीतिक तनाव उत्पन्न होगा। इजराइल और हमास के बीच में जो अभी युद्धबार की स्थिति पैदा हुई है, इसकी वजह से सोने और चांदी के भाव को बल मिलता हुआ नजर आ रहा है। जब भी भू राजनीतिक तनाव की स्थिति पैदा होती है तो सबसे पहले गोल्ड और डॉलर में मजबूती देखने को मिलती है। आज अगर डॉलर के रेट पर भी नजर डालें तो आज डॉलर के भाव में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। डॉलर और गोल्ड जो है सेफ इन्वेस्टमेंट माना जाता है, तो वहां पर जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी मांग बढ़ती है। और जिस तरह से युद्धवार की स्थिति है, इससे ये साफ लगता है कि आने वाले समय में कच्चे तेल की कीमतों पर अगर ये युद्धवार आगे लंबे समय तक चलता है तो कच्चे तेल की कीमतों में वृद्धि हो सकती है। तो ऐसे में कुछ एक्सपर्ट का कहना है कि आने वाले समय में कुछ समय तक जब तक ये युद्धवार की स्थिति चलती है तो सोने के रेट को बल मिल सकता है। जैसे ये खबर आई सोने का प्रीमियम सात सौ रुपये प्रति दस ग्राम, तो वहीं चांदी का प्रीमियम तकरीबन पच्चीस सौ रुपये प्रति किलोग्राम पर बढ़ चुका है। तो वहीं डॉलर के रेट पर नजर डालें तो आज डॉलर के रेट में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। डॉलर का जो रेट है वो तिरासी दशमलव बत्तीस पैसे पर पहुंच चुका है। ये आज के अपने ऑल टाइम हाई पर है। कुछ एक्सपर्ट और सराफा बाजार के कारोबारियों का कहना है कि शॉर्ट टर्म में सोना जो है वापस थोड़ी ऊंचाई पर जा सकता है, इसमें बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। अगर आप भी सोने अथवा चांदी में निवेश करना चाहते हैं तो अभी आपको पैनिक होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये शॉर्ट टर्म के लिए इसमें बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। लेकिन सोने का जो रेट है वो छप्पन सत्तावन के आसपास में रहेगा। इसी के साथ में अगर आप सोने और चांदी की खरीदारी करना चाहते हैं तो आपको दिवाली तक का इंतजार कर लेना चाहिए। दिवाली तक इसमें गिरावट आ सकती है, लेकिन हाँ शॉर्ट टर्म में इसमें बढ़ोतरी जरूर देखने को मिलेगी, क्योंकि युद्धवार जैसी स्थिति में, पूरा राजनीतिक तनाव की स्थिति में, जैसा कि अभी यूक्रेन और रूस के बीच में भी चल रहा था, इसकी वजह से भी सोने के भाव को कुछ समय पहले जो है, कुछ महीने पहले बल देखने को मिल रहा था। सोने का जो रेट था वो एकदम से पैनिक और मतलब पैनिक होते हुए बढ़ चुका था। अगर आप भी चाहते हैं कि सोने और चांदी के दाम में कमी आनी चाहिए तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ अपनी सहमति जरूर दर्शाइएगा। और रोज सोने और चांदी के ताजा और सटीक दाम की जानकारी के लिए नीचे दिया गया सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।